Hello friends, good morning, welcome back to my YouTube channel. तो अभी मॉर्निंग के छः बज के तीस मिनट हो चुके हैं। रख दिया एक साइड चाय बनने के लिए और इसमें बच्चों के लिए जाने के लिए लंच में आलू का पराठा बनाना है। तो अभी मैंने आलू मतलब उबाला है और आटा लगा के मैंने पहले ही रख लिया है। तो चलिए आज लंच में बच्चों के लिए बना रही हूँ आलू का पराठा। पहले चाय बनाते हैं और आलू निकाल देंगे कुकर से ताकि ठंडी हो जाए और तब तक में चाय भी बन के रेडी हो जाएगी। चलिए तो चलिए चाय बना लेती हूँ और आलू निकाल के ना रख देती हूँ पहले। और सिर्फ अभी मैंने धनिया पत्ती घाटा है, अदरक लहसुन का पेस्ट रेडी करना है और थोड़ी बहुत जो चीज़ें इसमें डालनी है मिर्च उर्च कट करके। तो चलिए अभी बाहर का आज गेट भी नहीं खोला है, बंद है ताला। और आजकल ना बहुत जल्दी अब मतलब उजेला होने लगा है जल्दी ही, पहले की अपेक्षा धीरे धीरे करके ना दिन बढ़ रहे हैं।
और इसके बाद आलू पक चुकी हैं तो जल्दी से आलू निकाल लेते हैं। चाय भी रख दिया जैसे कि अभी आप लोगों ने देखा कि बनने के लिए। और बच्चों को मैं जगा दी हूँ और अपने से मतलब ब्रश व्रश करके रेडी हो रहे होंगे, तब तक मैं आलू आलू निकाल के और जब तक ठंडी होंगी आलू तब तक तो चाय भी मतलब पी लेंगे। और इसके बाद फिर बनाएंगे आलू का पराठा बच्चों के लिए। तो बहुत बहुत दिन तो नहीं हुए पर लगता है दस दिन के आसपास हो गए होंगे आलू के पराठे बनाए। तो इस समय ना अच्छी जो नई वाली आलू भी आती हैं और ख़ासकर धनिया पत्ती भी होती है तो आलू के पराठे बहुत अच्छे बनते हैं। तो यहाँ पास मैं बना रही हूँ छोटे छोटे, ज़्यादा बड़े ही नहीं, मतलब आलू के पराठे कितना भी छोटे बनाओ मतलब छोटे बन ही नहीं पाते, क्योंकि उसमें आलू अगर डालें और फिर आटा तो थोड़ा बड़े हो ही जाते हैं। बाकी के मैंने बना के रख लिए हैं, लास्ट है, और जो कि मतलब बच्चों के लिए भी बना देती हूँ फ़िलहाल उनके लंच के लिए, बाकी के बाद में बनाऊँगी। और यहाँ पास आज बच्चों बच्चों को ना मैगी खा के जाना था, तो यहाँ पास थोड़ा सा मैंने मैगी बना दिया। दोनों ने बोला कि आज मतलब मैगी खा के जाना है, तो यहाँ पास थोड़ी थोड़ी और बच्चे रेडी हो चुके हैं तो उनको दे देते हैं मैगी। और फिर इसके बाद बच्चों को छोड़ के आती हूँ। बच्चों को छोड़ के आने के बाद मैं आ गई हूँ, मतलब पहले कपड़े ही लगा दी, एक बार मैंने लगा दिया था तो धुल चुके हैं एक राउंड के, और इनको निकाल के निचोड़ के और मतलब फिर से सूखने के लिए डाल देते हैं। इसके बाद फिर से रखे हुए मतलब एक दो इनकी जैकेट थी, एक बेडशीट था, तो इनको वही मैंने डाल दिया है। और इसके बाद फिर लगते हैं क्लीनिंग के काम में। थोड़ा बहुत आज सोच रही हूँ मतलब रूम की सफ़ाई करने के लिए और हॉल की खासकर। तो देखते हैं, पहले जो कपड़े हैं इनको निचोड़ के और डाल देती हूँ सूखने के लिए। मतलब दोनों काम, कपड़े वाले काम भी होता रहे क्योंकि इसमें तो ए, कपड़े लेके बैठे नहीं रहना है, बस मशीन में लगा देना है और धुलते रहेंगे। तो चलिए फटाफट कपड़े मतलब एक राउंड के जैसे बताया कि धुल चुके हैं, दूसरे राउंड के लगे हुए हैं। तो चलिए इसके बाद आ गई हॉल में। थोड़ा सा मैं सोच रही थी इसका लुक चेंज करती हूँ हॉल का, क्योंकि बहुत दिन से ऐसी ही है और मुझे ये जो सामने चारपाई दिखती है ना तो मुझे ये बिल्कुल अच्छी नहीं लगती, पर बनता ही नहीं है मतलब क्योंकि साथ चारपाई वहीं पास ही रहने वाली है। तो अभी ये सामने लेटे हैं, गेट खुल गया तो फिर वो भी अच्छा नहीं लगता। तो सोचते हैं चलो जब तक थोड़ा बहुत चेंज करते हैं, क्योंकि अभी बेड में इधर ना कोई लेटने वाला भी नहीं, जब पापा मम्मी रहते हैं तभी हम बेड का और सॉरी सोफ़े का बेड बनाते हैं, नहीं तो ऐसे बंद ही रहता है। और इसके बाद एक थोड़ा सा ना साफ़ सफाई भी हो जाएगी इस इसी चक्कर में। और थोड़ा सा जाले वाले लग गए थे तो वो भी मतलब छूट जाएंगे। और साथ में थोड़ा सा क्या है कि इधर उधर फर्नीचर करने से ना थोड़ा साफ़ सफाई भी हो जाती है, खासकर जो मतलब मेन मोटिव है कि सफाई भी हो जाएगी, या एक दो दिन के लिए चेंज कर देते हैं फिर वैसे ही रख देंगे, क्योंकि सोफ़ा जो है ना वहीं पास सेफ़ है और दीवार से ये मतलब अटैच है तो वो सही रहता है। तो थोड़ा सा पहले मैंने क्या सोचा चलो इस चारपाई को यहाँ पास रख के चेक करते हैं कि कैसा लग रहा है, और दूसरे वाला जो सोफ़ा है तो इस दीवार में रख, जहाँ इधर आपको टेबल दिख रही है ना तो इधर रख के चेक करती हूँ। पहले चारपाई तो मैंने रख दिया, चारपाई आ भी गई ढंग से। और इसके बाद जो इधर चारपाई के बगल में सोफ़ा है तो फिर यहाँ पास ना रूम के साइड जाने के लिए जगह बहुत कम बचती थी कि अगर जल्दी से जा रहे हैं ना तो पैर में डेली ही लगेगा। अगर अब चलो ठीक है सोच के जाएं कि अभी मेरे कुछ लेने जाना है तो मतलब ध्यान में है, अगर जल्दी से जाना है और फिर आना है तो ना तो डेली पैर में लगने वाला है। इसलिए पहले मैंने सोचा फिर फिर हटा दिया और अब थोड़ा सा अब फिर डिफरेंट करती हूँ। तो दो तीन बार ऐसे करने के बाद अब थोड़ा सा डिफरेंट। तो ये जो सोफ़ा है ना तो दीवार से जो ये खिड़की साइड दीवार है ना इस साइड में दोनों रख दूँगी। एक दो बार मैंने पहले ऐसा भी किया था तो दोनों सोफ़ा मैंने ऐसे रख दिया सीधे सीधे, और चारपाई जहाँ भी मैंने रखा था तो वहीं चारपाई भी रख दी हूँ। और सही है, कुछ टाइम तक मैं ऐसे ही रखी रहूँगी। अभी मतलब कोई है भी नहीं घर में तो ज़्यादा वो है नहीं, क्योंकि पापा मम्मी आते हैं ना तो फिर ये जो बेड का है उसको सोफ़ा कम बेड मतलब बनाना पड़ता है। तो अभी मतलब कुछ टाइम के लिए चेंज कर देते हैं, फिर एक आध हफ्ते बाद फिर वैसे रख देंगे। तो मेन मोटिव था सफाई का कि मतलब इधर उधर हटा के सफाई भी हो जाएगी, थोड़ा सा लुक भी चेंज हो जाएगा।
तो इधर मैंने चारपाई रख दिया, दोनों मतलब से सोफे इस साइड, टेबल के इधर वाले साइड में रख दी हूँ। तो अच्छा लग रहा है, हॉल खाली खाली लग रहा है। तो इधर की जो टेबल रखी है इसको भी मुझे क्लीन करना है, इधर पूरा हटा के इसके जो टेबल में मतलब कवर डाला हुआ है, गंदा हो गया है, तो उसको भी थोड़ा जब इधर पूरा हॉल साफ़ कर रहे हैं तो इधर का भी निपटा लेते हैं। तो सबसे पहले इसमें जो पानी की बोतल्स रखी हुई सब हटाते हैं और ये गंदा हो गया था मतलब धोने के लायक कुछ ना कुछ रखते रहते हैं। और इसके नीचे ना टेबल में जो धूल बहुत ज़्यादा जम गई थी तो उसी कपड़े से साफ़ कर देती हूँ। इसके बाद डस्टिंग मैं बाद में कर दूँगी। और पेपर रखे हुए हैं तो पेपर भी थोड़ा सा ठीक ठाक से रख देती हूँ और हटा के मतलब चेयर वेयर हटा के और वहाँ पास झाड़ू भी लगा देंगे क्योंकि कचरा भी जम गया था नीचे। और इन्वर्टर के आगे पीछे मतलब कुछ ज़्यादा ही, क्योंकि वहाँ डेली नहीं साफ़ हो पाता। और जो बोरी दिख रही है, बोरी में रखा हुआ है गेहूँ, जो अब कुछ दिन पहले मैंने दिखाया था मतलब सुखवाए थे तो वो रखा हुआ अभी यहीं पास मैं ला के छत से रख दी थी। और जाले लग गए हैं हल्के हल्के। और घरों के क्या है कि बाहर काम चलता है आजकल तो बहुत ज़्यादा धूल आती है अंदर। उधर ठीक करने के बाद बच्चों के रूम में आके बच्चों के रूम का थोड़ा सा लुक मैंने चेंज कर दिया है। टेबल को, सॉरी, जो ये स्टैंड रखा हुआ, कपड़े रखे हुए हैं, जिसको थोड़ा सा मैंने चेंज कर दिया है। और बच्चों की जो स्टडी टेबल है उसके पीछे ना बहुत ज़्यादा धूल हो गई थी तो उसको भी हटा के, और यहाँ स्केल उस्केल गिरी हुई हैं, बच्चे फिर देखते नहीं हैं और फिर बोलेंगे नहीं चाहिए, तो यहाँ भी मतलब पूरा हटा के मैंने साफ़ कर दिया है। मतलब इसके टेबल के पीछे ना कुछ ना कुछ बच्चे गिराते रहते हैं, पेपर हो गया, कुछ भी हो गया, और चूहे घूमते हैं, फिर पेपर को काट काट डालते हैं, तो जिसकी वजह से ना कचरा बहुत ज़्यादा हो जाता है। और धूल तो पता नहीं कहाँ से आ जाती है, जो कि अंदर का रूम में बंद ही रहता है, पर धूल तो आ ही जाती है। तो चलिए फटाफट इसको भी मैं साफ़ कर लेती हूँ। और इसके बाद आ गई हूँ बेडरूम में। तो जो ये सामने आप लोगों को गद्दे दिख रहे हैं, तो ये मुझे निकालना है, क्योंकि इनमें मतलब चूहे इतनी ज़्यादा आवाज़ आती है रात में, तो देखती हूँ कि गद्दे बचे हैं या नहीं बचे हैं, तो इनको निकाल के धूप में भी डालूँगी और फिर इसके बाद देखते हैं क्या करना है इनको। और बहुत ज़्यादा चूहे परेशान करके रखे हैं। तो जो ये गद्दा भी अभी मैंने निकाला, ये तो एकदम सही था, और जो नीचे वाला गद्दा था ना, उसको अभी मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि मतलब पूरी तरह से चूहे उनको उसको काट डाले हैं और समझ में नहीं निकल नहीं रहा था। उसके जो गद्दे हैं उसके ऊपर एक बॉक्स थोड़ा सा रखा हुआ था, तो बड़े मुश्किल से निकला। और निकाल के और इसको मैं मतलब इतना ज़्यादा इसका कचरा झड़ा है नहीं ऊपर मतलब जैसे चूहे काट डालें तो पूरी तरह से। अभी मैं आप लोगों को आगे दिखाऊँगी तो इतना कचरा है ऊपर देख सकते हैं गद्दे काटे हैं ना तो उसके पूरा है गंदा गंदा सा। तो चलिए इसको मतलब साफ़ सफ़ाई भी बाद में करते हैं, पहले आप लोगों को गद्दे दिखाती हूँ। तो ये देखिए कि पूरा और इतना भर नहीं, इसके अंदर अंदर से ना पूरा चूहे इसमें बच्चे भी दे के रखे थे। मैं छत में लेके गई, पूरा इसका जो कवर है पूरा फाड़ के देखी तो मतलब ये गद्दा यूज़ के लायक रह ही नहीं गया।
हेलो फ्रेंड्स, तो जैसे कि अभी आप लोगों ने देखा कि मतलब थोड़ा बहुत सफ़ाई में लगी थी आज, और एक गद्दे टंगे हुए थे रैक में, जैसे कि ऊपर अभी आप लोगों को दिखाई थी। तो मतलब चूहों ने पूरे गद्दे काट डाले हैं, और क्योंकि एक्स्ट्रा थे तो हमने चलो इसको रैक में टांग देते हैं, जब आवश्यकता होगी तब निकाल लेंगे। तो इनको ना पूरा चूहा काट ख़राब कर दिए हैं। अब इनको मैं दोनों इसको और ये वाला गद्दा दोनों छत में डाल के आती हूँ। दो चार दिन छत में ही डले रहेंगे, क्योंकि ना अजीब सी महक आने लगती है ना चूहों की। और जो भी इनमें कचरा उचरा है साफ़ सफाई वो करती हूँ, फिर देखती हूँ कि इनको कहाँ रखती हूँ। सोच रही हूँ कि जो ये मोटे वाले गद्दे हैं तो ये अपने बेड वाले के नीचे इसको डाल देंगे, और जो ये वाला गद्दा है जो जहाँ सिंगल बेड बिछा है ना तो उसमें दोनों इकट्ठा कर देंगे, क्योंकि ऐसे में गद्दे भी नहीं ख़राब होंगे। और कभी आवश्यकता पड़े तो आप निकाल ले बेड से और रख दें। तो देखती हूँ, पहले तो इनको धूप में डाल के आज और कल धूप में ही डले रहेंगे और इनकी साफ़ सफाई करूँगी अच्छे से। इसके बाद फिर मैं डालूँगी। ऑलरेडी इतनी ज़्यादा मतलब कचरा झड़ गया है, पूरे बिस्तर में फैल गया, एक काम मेरा और बढ़ गया। तो चलिए पहले दोनों को डालते हैं छत में, फिर यहाँ लगाते हैं झाड़ू। कपड़े भी धुल चुके हैं तो उनको भी छत लेके जाना है डालने के लिए। और अकेले ना बहुत ज़्यादा काम हो जाता है किसी किसी दिन। आज थोड़ा सा मैंने हॉल का भी चेंजेस किया जैसे कि आप लोगों ने देखा, क्योंकि एक तो क्या है थोड़ा सा गंदा भी हो गया था बहुत, तो इधर उधर करने से साफ़ सफाई भी हो गई और थोड़ा सा लुक भी चेंज हो गया। तो चलिए इनको छत में टांगते हैं और फिर मिलते हैं आप लोगों से।
इसके आगे की जो वीडियो है वो आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में देखने को मिलेगी। फिर वीडियो ज़्यादा बड़ी हो जाती है इसलिए मैंने छोटी सी ही रखी है। तो इसके आगे की वीडियो आप लोग नेक्स्ट वीडियो में देखिएगा। तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब।